तो दोस्तों नमस्कार, my name is Bhupendra Sharma, motivational speaker and business coach. आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको ये बताऊंगा super hit business ideas. Super hit business ideas का मतलब होता है, सुपर हिट मतलब ये होता है कि सबसे ज़बरदस्त बिजनेस। हो सकता है आपके दिमाग में कोई और बिजनेस चल रहा हो जिसकी वजह से आपको ये बिजनेस समझ में ना आए। अगर ये बिजनेस आपको समझ में नहीं आते तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाओ, बहुत सारे बिजनेस आईडियाज अवेलेबल हैं, आप वहाँ से देखकर कोई सा भी बिजनेस कर सकते हो। लेकिन अगर आपने हज़ारों पचासों वीडियोज़ देख लिए, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप कौन सा बिजनेस करें, तो इसके लिए ये परफेक्ट वीडियो है। आप इसे पूर्णतः वॉच करना, जिससे आपको ये पता चलेगा कि आपको कौन सा वीडियो देखना है। हमारे इस यूट्यूब चैनल पर सिर्फ बिजनेस और अर्निंग्स रिलेटेड ही वीडियोस अपलोड्स होते हैं, तो आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर देना, जिससे आपकी प्लेलिस्ट में सेव हो जाएगा। आप जब चाहोगे इसे तब देख पाओगे। मैं हर वीडियो में बताता हूँ, लेकिन शायद आप लोग ऐसा करते नहीं हो। और एक कमेंट्स जरूर करना कि आप कहाँ से इस वीडियो को देख रहे हो, ताकि हमें ये पता चल सके कि हमारा वीडियो कहाँ कहाँ तक पहुँच रहा है। जिसके माध्यम से इसे वीडियो मिला है उसे thanks जरूर बोलना, क्योंकि उसने कुछ सोच समझ के आपको वीडियो सेंड किया है। Let's start now. तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट बिजनेस आ जाता है। यहाँ पर मैं आपको 6 बिजनेस आइडियाज़ बताने जा रहा हूँ। ये 6 बिजनेस आइडियाज़ अगर आप अपनी लाइफ में अप्लाई करते हो तो आप 100% सक्सेसफुल हो जाओगे। और ये बिजनेस ऐसा नहीं कि आप फर्स्ट टाइम करने जा रहे हो, ये बिजनेस ऑलरेडी मार्केट में चल रहे हैं और बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े प्लेयर मार्केट में ये काम कर रहे हैं। तो अभी आप अगर गाँव से एरिया से बिलोंग करते हो तो आप गाँव में ये बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, वहाँ पर अपने पैर जमा सकते हो, हाई प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो। मात्र लो इन्वेस्टमेंट में आप इसे स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपके पास पैसे नहीं है तो आप टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आप भारत सरकार गवर्नमेंट्स की कई सारी स्कीम्स हैं जिसका आप लाभ ले सकते हो। इसके लिए आपको बैंक में संपर्क कर सकते हो। साथ ही साथ आपके जो अड़ोस पड़ोस में इन्वेस्टर हैं उनसे आप मिलकर करके अगर आपके बिजनेस आइडियाज़ में दम है तो अगर आप किसी भी इन्वेस्टर से अपने बिजनेस आइडियाज़ को पिच करोगे तो 100% वो आपके साथ काम करने के लिए तैयार हो जाएगा। फिर और आप और वो को पार्टनर मिल करके दोनों लोग बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो। तो सबसे पहले बिजनेस आ जाता है। प्रेजेंट टाइम में मैं बता दूं, हर को किसी भी गांव में चले जाओ, किसी भी सिटी में चले जाओ, किसी भी कस्बे में चले जाओ, वहाँ पर एक प्रॉब्लम जरूर आ रही, खाने की प्रॉब्लम। आप जो भी स्कूल में जाते हो, कॉलेजेस में जाते हो, वहाँ पर एक प्रॉब्लम आती खाने की प्रॉब्लम। जो गवर्नमेंट टीचर हैं, जो गवर्नमेंट सर्वेंट हैं, जो बाबू हैं, या फिर किसी थाने में हैं, या फिर थाने के अलावा आप जो है किसी पोस्ट ऑफिस में चले जाइए, या फिर किसी बैंक में जाइए, या फिर जो है आप ब्लॉक में जाइए, यानी कहीं भी जाइए जहाँ पर सरकारी लोग रह रहे हैं, क्योंकि पास अच्छी खासी आमदनी होती, अच्छा खासा पैसा होता है। अगर आपके एरिया में इंडस्ट्रियल एरिया है जहां पर इंडस्ट्री है तो वहां पर और भी ज़्यादा ये ज़बरदस्त तरीका है, ठीक है, ये बिजनेस करने का। अब यहां पर आपको कुछ नहीं लगाना, 1% भी नहीं लगाना है। सबसे पहले आपको जाना है होटल पे और उनसे बात करना कि भैया मुझे पर डे का 40 से 50 टिफिन खाना चाहिए, आप कितने रुपए में हमें दोगे और क्या क्या चीज़ आप उनको आइटम लिखाओ कि इस तरीके से आपको आइटम देना पड़ेगा और आपको 7 दिन के लिए अलग अलग तरीके का खाना होना चाहिए। 7 दिन तक अलग अलग तरीके आप हमको खाना बना करके दो। बस आप रोटी सब्जी तो नहीं बदलेगी, रोटी तो नहीं बदलेगी, चावल नहीं बदलेगा, बाकी सब्जियाँ आपको बदलना है। आपने वहाँ से ये बात कर ली, आपको पता चल गया कि वो एक टिफिन कितने का देंगे।
टिफ़िन आप उनसे बता दो कि आपको टिफ़िन का पैसा आपको देना पड़ेगा, ठीक है। या फिर अपना जो है जो नियम और शर्तें होती है उसमें ये रख दो कि जो भी कस्टमर हमारे साथ ज्वाइन करेगा उसे टिफ़िन का पैसा देना पड़ेगा, जब वो हमसे सर्विस लेना बंद करेगा हम टिफ़िन उसे वापस कर देंगे। एक टिफ़िन उसे देना पड़ेगा, जिससे कि आपका थोड़ा सा बोझ हल्का हो जाएगा। आपको एक टिफ़िन ही खरीदना पड़ेगा, क्योंकि एक टिफ़िन वहाँ पर देने के लिए आपके पास दो टिफ़िन होने चाहिए। अब आपके पास ना तो स्टोर है, ना तो आपके पास जो है रेस्टोरेंट है, ना तो आपके पास होटल है। आपने क्या किया, दूसरे से बात किया। अब आपको क्या करना है, जो भी गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, स्टोर्स हैं, या जो जहाँ पर गवर्नमेंट सर्विसेज वाले लोग बैठते हैं, वहाँ पर आपको जाना है और संपर्क करना है और वहाँ पे बातचीत करनी है कि कितने लोगों को हम इतने रुपए प्राइस है, क्योंकि किसी की सैलरी गवर्नमेंट एम्प्लॉय अगर है तो 25 से 30 हज़ार रुपये से कम नहीं होती, और आराम से वो 50-100 रुपये का खाना आराम से खा सकता है। उसे टिफ़िन घर से लाना नहीं पड़ेगा, वो डायरेक्ट आएगा और आपसे संपर्क करके इसलिए खा सकता है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करो कि स्टार्टिंग में आप कम पैसे बचाओ, क्योंकि उनको आपको पहले आदत डलवानी पड़ेगी, क्योंकि उनकी आदत पहले से दूसरी बनी होगी, तो उस वजह से आपको उनकी आदत डलवानी पड़ेगी। इस वजह से स्टार्टिंग में प्रॉफिट कम लो और उनको जो है खाना देना स्टार्ट करो। अब वहाँ से उठाया, वहाँ पर दिया आपने, मान लीजिए आपको 60 रुपीज़ का हो जाता है, तो आप आराम से 10 रुपये 20 रुपये आप पर कस्टमर के हिसाब से वहाँ से ले सकते हो। एक आदमी जो है महीने के हिसाब से या पीस के हिसाब से या पर डे के हिसाब से, जैसे भी आपका प्रॉफिट हो सके उस तरीके से आदमी रख सकते हो, जो वो आदमी सारे लोगों को खाना वितरित करेगा, ठीक है। या फिर होटल वाले से संपर्क कर दो, होटल वाले। लेकिन अगर आप होटल वाले से संपर्क करोगे, उन लोगों के बीच में संपर्क बन जाएगा तो आपको बाइकाट कर देगा, डायरेक्ट खाना संपर्क करना स्टार्ट कर देगा। तो इस वजह से आपको जो है कस्टमर और होटल के बीच में आपको रहना है, वो उनसे एक दूसरे को मिल ना पाए, जिसकी वजह से आपका बिजनेस हमेशा चलता रहेगा। इसका आपको विशेष ख्याल रखना। फिर नेक्स्ट नंबर पे आ जाता है जो है सर्विसेज का बिजनेस। अब सर्विसेज बहुत सारी प्रकार की सर्विसेज होती है प्रेजेंट टाइम में। मैं आपको बता दूं, देखिए कुछ लोगों को प्रेजेंट टाइम में एक ऐसी कंपनी आई है जो सीए हायर करती, सीए यानी कि आप उनके फ़ोन करोगे कि भैया मुझे सीए चाहिए, वो आपको सीए ला कर देंगे। तो ये भी एक सर्विस है। जब उनको आप पैसा देते हो, बदले में कुछ परसेंटेज जो सीए को देते हैं, बाकी पैसा परसेंटेज अपना रखते हैं। अब यहाँ पर आपने फ़ोन किया कि भैया मुझे जीएसटी सुविधा केंद्र चाहिए, अब वो भी क्या है, परसेंटेज पे डिपेंड है। अब आपने उनसे कहा जीएसटी सुविधा केंद्र चाहिए, अब सारा जीएसटी सिस्टम वो मैनेज कर रहे हैं। अब ऐसे ऐसे लोग हैं, ऐसे ऐसे वकील हैं जो क्या करते हैं, जीएसटी का सारा खाता महीने के हिसाब से, तिमाही के हिसाब से, छमाही के हिसाब से, सालाना के हिसाब से मैनेज कर रहे हैं। तो ये भी अगर आपके पास कोई वकील हो और बढ़िया जीएसटी के बारे में अगर उसको इन्फॉर्मेशन हो तो आप जीएसटी की सर्विसेज दे सकते हो और ये सर्विसेज आपको दे सकते हो, भारी प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। तो नेक्स्ट नंबर पे आता है, अगर आपके पास गाड़ी नहीं है तो आपको परेशान होना नहीं है। अगर आपके पास फोर व्हीलर नहीं है, टैक्सी नहीं है, कुछ भी नहीं है, कुछ परेशान मत हो। सबसे पहले आप रजिस्ट्रेशन करवाओ आप ट्रांसपोर्ट का। जैसे ट्रांसपोर्ट का रजिस्ट्रेशन करवाते हो आप वॉलपेपर हर जगह पे छपवा दो और पेपर छपवा के बांट दो। देखिए ऑटोमेटिक आपके आस पड़ोस की जितनी गाड़ियां हैं, जो टैक्सी वाली गाड़ियां हैं, वो आपके पास आ जाएंगी, आपसे संपर्क करेंगी और आप फिर ट्रांसपोर्ट का जो है बीच वाली बन के आप आसानी से कमीशन अर्न करो और भारी प्रॉफिट अर्न करो। यहाँ पर गवर्नमेंट्स का कुछ टैक्स होता है जो आपको पे करना पड़ेगा, वो टैक्स आप इस तरीके से काम करो। हो सकता है स्टार्टिंग में आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम झेलना पड़े, क्योंकि जब स्टार्टिंग में कोई से भी काम करता है चलने में थोड़ा समय लगता है, लेकिन जैसे ही लोगों को पता चलेगा कि हाँ एक ट्रांसपोर्ट सर्विस खुल गई है जो हमें एक ही जगह पर हम जाते हैं। आपको पहले क्या क्या होता है, कस्टमर 10 जगह पे जाता है। अभी गाँव का आदमी क्या है, 10 गाड़ियों के पास गया, अलग अलग गाँव की गाड़ियों से अलग अलग पैसे पे उसने गाड़ी बंधाई। फिर क्या होता है, जब उसकी शादी होती है तो उसमें 2 नहीं पहुंची, 8 बाद में पहुंची, 3 पहले पहुंच गई, 2 बाद में पहुंच गई। अगर वो ट्रांसपोर्ट से बंधवाएगा तो उसको बताना पड़ेगा कि अगर आप हमारे पास से बंधाओगे तो हमारी सारी गाड़ी आपके पास पहुंचेंगी। तो यहाँ पर आप शादी है, पार्टी है, मुंडन संस्कार, जो भी गाड़ी ले जाना चाहता है, बसें ले जाना चाहता है, या कहीं टूर पे जाना चाहता है, या कोई कॉलेज वाला किसी बच्चों को घुमाने ले जाना चाहता है, कोई कंपनी का मेम्बर है जो टूर पे जाना चाहता है, नहीं कैसे भी लोग हैं जो जाना चाहते हैं कहीं पर भी घूमने टहलने, मौज मस्ती करने, या कहीं रिश्तेदारी में कहीं भी, तो वहाँ पर ये सर्विसेज आप दे सकते हो। बहुत बढ़िया यहाँ पर प्रॉफिट अर्न करने का जुगाड़ है। नेक्स्ट नंबर पे आता है, मंडी लगवा सकते हो। आपने देखा होगा कई सारे आपके एरिया में लोग होंगे जो कोई सामान अगर खरीदना होता है तो आपके घर से 100 किलोमीटर 500 किलोमीटर लोग जाते हैं वहाँ पर सामान खरीदने के लिए। अब वो वहाँ 100 किलोमीटर या 250 किलोमीटर या 70 किलोमीटर जाते हैं, फिर वहाँ से सामान खरीद के लाते हैं। तो आपको समझना पड़ेगा कि ज़्यादातर आपके एरिया में कौन सी प्रॉब्लम आ रही है प्रेजेंट टाइम में, जिसकी लोग अधिकतर डिमांड है और बहुत दूर दूर जा रहे हैं। तो अब ऐसे में क्या करो, कहीं भी आप 1 बीघे 2 बीघे 1.5 बीघे मार्केट के बाहर कोई खेत हो, उसमें आप साफ सफाई करवा करके फिर जो भी बड़े शहर में जो लोग रह रहे हैं उनसे जा करके, जो बड़े शहर में लोग मंडी में आते हैं उनसे संपर्क करो कि मैं एक मंडी लगवाना चाहता हूँ, कृपया आप वहाँ पर आएँ। आप अनाउंसमेंट करवाओ आस पड़ोस के लोगों को, लगभग 40 से 50 किलोमीटर के लोगों को। तो जब ये अनाउंसमेंट करवाओगे तो वहाँ पर लोग कुछ ना कुछ जरूर आएंगे। तो स्टार्टिंग में आप थोड़ा फ्री कर दो, बाद में आप उन्हें महीने का हिसाब से, फुट स्क्वायर के हिसाब से आप उनसे चार्ज लेना है। लेकिन स्टार्टिंग में जब आप फ्री कर दोगे तो आपकी मार्केट चल जाएगी। जब मंडी आप लगवाने लगोगे, मंडी बहुत सारे तरीके की होती है। आप कपड़े की मंडी लगवा सकते हो, मूंगफली की, खाद्य सामग्री की मंडी लगवा सकते हो, छुहारे की मंडी लगवा सकते हो, यानी कि शूज़ की मंडी लगवा सकते हो। आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरीके के गेहूं की, धान की, ये सारी चीज़ें मंडी आती हैं जो अलग अलग मार्केट्स होती हैं। मार्केट्स एक छोटी मार्केट होती है जो सिर्फ एक ही चीज़ वहाँ पर बिकती है, तो वहाँ पर आप इस तरीके की मंडी लगवा सकते हो जहाँ पर भारी प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। आपने मेले का नाम सुना होगा, कहीं बहुत सारे मेले लगते हैं जहां पर आप जाते हो, घूमने जाते हो, टहलने जाते हो। क्या आपको पता है कि मेला वो भारत सरकार लगाता है, गवर्नमेंट? वो सारे मेले प्राइवेट होते हैं जो एक संस्था के अंतर्गत आते हैं, उसका रजिस्ट्रेशन होता है।
और उस संस्था वाला वो मेला लगवाता है जहाँ पर उतना जो भी दुकानें लगती हैं उसके बदले में वो फुट स्क्वायर के हिसाब से वहाँ से मासूल चार्ज करता है, यानी महीने की वसूली होती है और पर डे की वसूली होती है, और जिससे चार्ज करके वो अपने पास रखता है। तो उसकी एक जो है कमेटी बनती है और कमेटी के द्वारा उसका जो पैसा होता है वो उसमें लगाया जाता है, बाकी जो उसका इंचार्ज होता है वो अपने पास पैसा रखता है। तो इस तरीके से आप भी आपके एरिया में अगर आप देखो किस तरीके के जो है कहीं पे मंदिर हो या देवी देवता का कोई स्थान हो, वहाँ पर आप मेला लगवा सकते हो और वहाँ से भी भारी प्रॉफिट आप अर्न कर सकते हो। लोगों को जो है कुछ पैसा आपको मंदिर में लगाना पड़ेगा जहाँ पर भी आप मेला लगवा रहे हो। मेला कई सारे तरीकों का होता है, जो है देवी देवताओं का मेला लगवा सकते हो, कपड़े का मेला लगवा सकते हो, रोजगार के लिए मेला लगवा सकते हो, कंपनियाँ बुलवा सकते हो, कई सारे तरीके का पैसा जुगाड़ है कमाने का। अगर आप दिमाग लगाओगे, अपने दिमाग का यूज करोगे, अपने दिमाग को चलाओगे तो उसमें बहुत सारे आइडियाज़ निकल पड़ेंगे। तो ये भी ज़बरदस्त बिजनेस है, बहुत बढ़िया बिजनेस है। इसमें आप महीने के हिसाब से लगवा सकते हो या फिर सालाना के हिसाब से, छमाही के हिसाब से आप लगवाओ। फिर नेक्स्ट नंबर पे आता है सेल देना, ठीक है। आप सेल लोगों को जो है सेल दे सकते हो। सेल यानी कि आप किसी भी कंपनी पे जाते हो, कंपनी से क्या करते हो, वहाँ पर जो है उनसे बात करते हो कि भैया मुझे जो है 50 पीस, 100 पीस, 500 पीस हमारी एरिया में ये सिस्टम है और हमको जो है आपके दुकान, आपकी कंपनी से हमें इतने पीस सामान चाहिए। वो सामान हम आपको पेमेंट सेलिंग करने के बाद कर देंगे। जब आप वहाँ पर बात करते हो, हो सकता है आपको स्टार्टिंग में मना कर दे, इसलिए आपको कुछ टोकन मनी आप रखने की आवश्यकता है, 50%, 20%, जिस हिसाब से आप बात करते हो, डीलिंग कर पाते हो। अगर डीलिंग सही नहीं कर पाओगे तो आपको स्टार्टिंग में फुल पेमेंट करना पड़ेगा कंपनी को। और फिर वो माल उठा करके आप अपनी एरिया में ला करके, जैसे मान लेते हैं कि लखनऊ में कोई कानपुर की फैक्ट्री है जो लखनऊ में आकर के अपना माल सेल कर रही है। अब वो लोग कानपुर से जो माल लखनऊ में आएगा उसका प्राइस अलग होगा, लेकिन जब उसे कस्टमर लखनऊ से खरीद करके लाएगा, सीतापुर में सेल करेगा तो उसका प्राइस अलग होगा। और अगर आप डायरेक्ट कानपुर चले जाओ, कानपुर से माल खरीद के सीतापुर ले आओ, तो वो माल आपको जो बीच का जितना ज़्यादा झंझट था उसके बदले में थोड़ा सा पैसा आपको भी मिल जाएगा। तो यही सिस्टम आपको इस बिजनेस में अप्लाई करना है। आपको डायरेक्ट कंपनी से माल लाना है और दुकानों पर बांट देना है। सिंपल सा काम है, इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉफिट, इसे कहते हैं सेलिंग। तो इसे आप बेचने का, इसे बेच सकते हो आप, बड़ी बड़ी दुकानों से ऑर्डर लो और डायरेक्ट कंपनी से उठाओ। आपको होलसेलर से या किसी भी पर्सन से नहीं मिलना है, डायरेक्ट कंपनी से लाना है और यहाँ पे सेल कर देना है। सबसे ज़बरदस्त बिजनेस था। तो ये आपको 6 तरीके के मैंने बिजनेस बताया, कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और इसे शेयर करना मत भूलिएगा। हर किसी के पास शेयर कर दो ताकि जो है कुछ ना कुछ उसका प्रॉफिट हो सके। हो सकता है कि आपके दिमाग में बिजनेस आइडिया समझ में ना आए हो तो उसकी समझ में आ जाए, क्योंकि सुंदरता नज़रों में होती है, सामान में कोई सुंदरता नहीं होती। जो सामान आपको अच्छा लग रहा है हो सकता है किसी दूसरे को अच्छा ना लगे, जो चीज़ आपको अच्छी लगती है तो दूसरे को अच्छी नहीं लगती, ऐसा भी हो सकता है। तो इस वजह से इस वीडियो को शेयर जरूर करना। इंडिया को बिजनेसमैन बनाना है, ना कि जॉब सीकर। सो मिलता है फिर किसी अमेजिंग और फैक्टेबल वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।